नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में। आज का वीडियो बहुत ज्यादा खास रहने वाला है। क्लास टेंथ इंग्लिश बोर्ड के लिए हम बात करने वाले हैं। इससे पहले वाले वीडियो में हमने कक्षा बारह के इंग्लिश के जो विद्यार्थी हैं, जो बोर्ड कक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, उनके विषय में हमने बात करी थी। उस वीडियो को आप लोगों का बहुत बहुत प्यार मिला और बहुत सारे लाइक्स एंड कमेंट्स जो है आपने किए और मात्र एक ही दिन में लगभग एक हज़ार से ऊपर लोगों ने इसको देखा, सराहा। इस बात के लिए आप सभी का धन्यवाद। तो आज का जो वीडियो है वो कक्षा दस के वो विद्यार्थी जो कि बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं और ये उम्मीद लगा के बैठे हैं, ये उनकी ख्वाहिश है कि हम पूरे में से पूरे मार्क्स कैसे लेकर के आए, तो उसी चीज़ के ऊपर मैं आज उन विद्यार्थियों से बात करने वाला हूं दोस्तों। तो आज का जो वीडियो है बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहने वाला है, तो लगातार इस वीडियो के साथ में आप बने रहिए। और वीडियो में आगे से बढ़ने से पहले मैं अपने मित्र, अपने पैटर्न भी उनको कह सकता हूं, मुकेश जी निठारवाल, एक बार फिर से उनका धन्यवाद देता हूं। पिछले वीडियो में भी मैंने उनका जिक्र किया था और मुकेश जी निठारवाल जो हैं वो पूरे राजस्थान में एक बहुत बड़ा नाम बन चुके हैं। पूरे शिक्षा जगत में जो अध्यापक वर्ग है उनसे परिचित हैं। शिक्षा विभाग के वीडियोस जो हैं वो बार बार अपलोड करते रहते हैं, डालते रहते हैं, हर रोज़ ही लगभग उनके वीडियोस आते हैं और लाखों लोग जो हैं उनसे लाभान्वित होते हैं। धन्यवाद इसलिए सर का कि उन्होंने मुझे प्रेरित किया कि आप इस तरह का जो मटेरियल है जो आप बच्चों के साथ करते रहते हैं नवाचार, और जिनका फ़ायदा बच्चों को मिलता है लेकिन वो दायरा सीमित है, उस दायरे को आप असीमित बनाइए, यूट्यूब पर इस वीडियो को लेकर के आइए। तो उनके आग्रह पे मैंने ये पूरा कार्यक्रम जो है शुरू किया है और एक ही दिन में इतना बढ़िया रिस्पॉन्स जो आया है उसके लिए मैं आप सभी का आभारी हूं। तो आगे हम इस वीडियो में बढ़ेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो कक्षा दस के विद्यार्थी हैं, पहले इस कॉपी को आप जरा देख लीजिए। यह आपका कॉपी का इंटरफेस है, अर्थात मुख्य पृष्ठ है, पहला पेज है। आपको इस तरह से सारे इंफॉर्मेशन जो है इसमें अपने रोल नंबर वगैरह ये सब इसमें फीड करने होते हैं। मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूं, आप देख पाएंगे इसको। ये देखिएगा बेटा, यहाँ परीक्षार्थी द्वारा स्वयं भरा जाना चाहिए ऐसा लिखा हुआ आएगा। इसमें आपको अपने रोल नंबर्स वगैरह लिखने हैं, ये सारा सब कुछ आपको वहां लिखा हुआ मिलेगा, इसी के अकॉर्डिंग आपको करना है। एक बात का आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा, यहां पे आप देखिए पॉइंट नंबर चार को देखिएगा, ये काफी इंपॉर्टेंट है। पॉइंट नंबर चार, आप जो भी उत्तर लिखें उन्हें क्रमानुसार एक ही स्थान पर लिखें। यदि आपने क्रम को उल्टा पुल्टा कर दिया है तो उसकी वजह से आपका एक नंबर कट सकता है। मैं आपको पहले ही यहां पे आगाह कर रहा हूं, पहले आपको बता रहा हूं, तो इस चीज पे आप थोड़ा गौर कर लीजिएगा, ठीक है। आपको सभी प्रश्नों के जो क्रमांक हैं उनको एक ही क्रम में रखना है, उल्टा पुल्टा उनको नहीं करना है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे अभी।
ओके, अभी हो गया है। मैं तकनीकी रूप से इतना देखिए दक्ष नहीं है, लेकिन फिर भी चलिए प्रयास कर रहे हैं और आप भी हमारे साथ प्रयास कीजिए, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। काफ़ी अहम जानकारियाँ जो हैं आपको यहाँ पर वीडियो में मिलेंगी। तो सबसे पहले बेटा अपन इसका जो आपका सिलेबस है उस सिलेबस के बारे में देख लेते हैं। सिलेबस को आप थोड़ा गौर से देख लीजिएगा कि कौन से एरियाज ऑफ लर्निंग में हमें कितना क्या काम करना है, वो आप बिल्कुल देख लीजिए, आपके सामने स्क्रीन पे यहाँ पे आ रहा है। ठीक है, आपका जो पेपर है ये 3 घंटे और 15 मिनट का रहने वाला है। 80 नंबर का पेपर है, सेशनल मार्क्स आपके 20 का होता है, आपको पता है। कुल मिलाकर के 100 नंबर का आपका पेपर रहने वाला है। इसमें एरियाज ऑफ लर्निंग की बात करें तो रीडिंग जो पोर्शन है, रीडिंग पोर्शन आपका 15 मार्क्स का है, इसमें आपके 2 अनसीन पैसेज आएंगे। राइटिंग सेक्शन ये 13 मार्क्स का है, प्लस ग्रामर आपकी 15 मार्क्स की है, और टेक्स्ट बुक जिसमें 2 किताबें हैं, एक तो फर्स्ट फ्लाइट और फर्स्ट फ्लाइट और दूसरा फुटप्रिंट्स विदाउट फीट, दोनों किताबें मिलकर के आपके 37 मार्क्स जो है कवर करती हैं। इस तरह से ये आपके 80 जो मार्क्स हैं उनका, अ, एनालिसिस है। अब हम आगे बढ़ेंगे। यहां आगे बढ़ने से पहले मैं 2-3 बिंदुओं पे जरूर चर्चा करूंगा। उन 2-3 बिंदुओं पे मैंने कक्षा 12 के विद्यार्थियों से चर्चा करी थी और आप लोगों से भी जरूर चर्चा करूंगा। काफी अहम है ये बात, इसलिए मैं पहले इस बारे में आपसे बात कर रहा हूं। सबसे पहले आप इस बात का जरूर ध्यान दीजिएगा कि आपकी जो हैंडराइटिंग है वो आप कैसे चूज कर रहे हैं। बहुत सारे बच्चे कर्सिव हैंडराइटिंग लिखते हैं, लेकिन उनकी कर्सिव हैंडराइटिंग इतनी अट्रैक्टिव नहीं होती है। कमेंट बॉक्स में, बॉक्स में भी किसी ने मेरे से पूछा था कि सर कर्सिव हैंडराइटिंग नहीं लिखें क्या, तो मैंने उनको यही कहा था, यदि कर्सिव हैंडराइटिंग आपकी बहुत बहुत अच्छी है तो आप इसको लिखिए, नहीं तो इस प्रकार से ये जो आपकी प्रिंट हैंडराइटिंग है, जिसको मैं यहाँ पे बोल्ड करके जूम करके आपको दिखा रहा हूँ, आप देख पा रहे होंगे, ठीक है, नहीं तो आप इसको लिखिएगा, ये ज़्यादा अच्छी रहेगी और कोई भी विद्यार्थी इसको बहुत जल्दी सिर्फ एक दिन के प्रयास से बहुत अच्छा लिख सकता है। ठीक है, तो पहला बिंदु तो मेरा ये था। दूसरा बिंदु कि आप पेन कौन सा यूज कर, यूज करते हैं, पेन का जो यूज है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, अक्सर, अक्सर क्या यूं मान लीजिए 90% से ब-, ज़्यादा बच्चे जो हैं वो हम लोग क्या करते हैं, बॉल पेन ही यूज करते हैं। आपको बॉल पेन की बजाय जेल पेन यूज करना है और जेल पेन में भी आप दो तरह के लेकर के आए, एक तो ब्लू जेल पेन और ब्लैक जेल पेन। जहां पर भी आपको शीर्षक लिखना होता है वहां पर आप ब्लैक जेल पेन काम में लीजिए। ऐसा कोई भी बिंदु जिसको अंडरलाइन करना पड़ता है, फिर से सुन लीजिए, ऐसा कोई भी बिंदु जिसको अंडरलाइन करना पड़ता है उस बिंदु को आप अंडरलाइन ना करके उस बिंदु को आप ब्लैक जेल पेन से लिख दीजिए। ब्लैक जेल पेन अलाउड है, ब्लैक पेन अलाउड है। ओके, मैं ये इसलिए बोल रहा हूं कि किसी ने कमेंट बॉक्स में मेरे से पूछा था, इसलिए मैं इस बात का यहां पे उत्तर दे रहा हूं। तीसरा, ये आप देख पा रहे होंगे यहां पे, यहां देखिएगा, इधर लिखा परीक्षक द्वारा प्रदत्त अंक और यहां पर लिखा प्रश्न संख्या। लेकिन हमारी आदत क्या होती है, हम इधर लिखते हैं ए एन एस अर्थात आंसर, ए एन एस लगाते हैं और फिर अपना इसमें नंबर लगाते हैं, फिर आंसर लिखना शुरू करते हैं। इस तरह से आपको नहीं करना है, आपको सीधे नंबर ही लगाना है और कुछ नहीं करना आपको। सीधे आप क्या लगाएंगे, नंबर लगाएंगे। ठीक है बेटा, आगे बढ़ेंगे अपन इसमें भी। अब हम बात करेंगे आपके सेक्शन ए की। आपका पेपर जो है सेक्शंस में बटा हुआ है। सेक्शन ए जिसको हम रीडिंग नाम से पहचानते हैं, सेक्शन बी जिसको हम राइटिंग नाम से पहचानते हैं, और सेक्शन सी जिसको हम टेक्स्ट बुक नाम से पहचानते हैं। तो इस तरह से कुल मिलाकर के आपका जो पेपर है तीन सेक्शंस में बटा हुआ है। तो आपको करना क्या है, सेक्शंस को जरूर लिखना है, इस बात की आदत डाल लीजिए। और यहां पर आज जो हम काम कर रहे हैं उस काम की प्रैक्टिस आपको चार बार करनी है। जी हाँ, चार बार करनी है। इसके लिए मैं आपको एक पीडीएफ जो है, एक तो ये आइडियल आंसर कॉपी है, इसकी पूरी पीडीएफ मिलेगी, प्लस आपको एक बोर्ड की खाली कॉपी जो है उसकी पीडीएफ जो है वो भी मैं आपको उपलब्ध करवाऊंगा। वीडियो में आप अंत तक बने रहिए, आपको पता चल जाएगा आपको वो कॉपी कहाँ मिलेगी। उसके बारे में आपको अंत में जो है वीडियो के उसमें जरूर बताऊंगा। तो आप वहां से इस चीज़ को डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करके जो कागज़ है, जो कॉपी है, उस कॉपी के अंदर आप कम से कम चार बार प्रैक्टिस करते हैं तो मैं दावा करता हूं कि आपके पूरे में से पूरे मार्क्स जो हैं आप ले पाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं किसकी, सेक्शन की। तो सेक्शन जब आप लिखें यहां आप देख पा रहे हैं जी। जब आप सेक्शन लिखें तो सेक्शन को इस तरह से बिल्कुल लाइन के बिल्कुल बीचों बीच में लिखना है, ब्लैक पेन से लिखना है। सेक्शन ए रीडिंग इस तरह से आप लिखेंगे, इधर बाईं तरफ और दाईं तरफ बराबर जगह छूटे, इस प्रकार से आपको लिखना है। ठीक है, सेक्शन ए जो रीडिंग है इसका जो मार्क्स है वो है पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर कवर करता है। इसमें आपके दो अनसीन पैसेज आएंगे। जी हाँ दोस्तों, कितने अनसीन पैसेज आएंगे? इसमें आपके दो अनसीन पैसेज आएंगे। जो पहला जो अनसीन पैसेज है वो छह नंबर का होगा, अर्थात उसमें छह सवाल होंगे, और जो दूसरा अनसीन पैसेज है उसमें आपके नौ सवाल होंगे। ये प्रश्न भी किस प्रकार से आएंगे वो भी आप जरा देख लीजिएगा, और आपको करना कैसे है वो भी आप देख लीजिएगा। सबसे पहले पैसेज के जो प्रथम दो शब्द हैं, जैसे यहां पर स्वामी विवेकानंदास, ये पहले दो शब्द है, फिर अपन ने लिखा dot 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 a century, ये अंतिम दो शब्द हो गए। इनको आप properly with in inverted commas बंद कर दीजिए और इनको ब्लैक पेन से लिख दीजिए। ठीक है, उसके बाद में जो अगले दो सवाल होंगे इसके, वो होंगे आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस। फिर जो अगले दो सवाल हैं, अर्थात प्रश्न तीन और चार, ये आपके कॉम्प्रहेंशन अर्थात आपकी समझ, इस पैसेज की आपकी समझ कैसी है उससे रिलेटेड होंगे। और जो इसके अंतिम दो सवाल होंगे ये होंगे आपके वोकेबुलरी के, जिसमें आपका एक तो होगा पर्यायवाची अर्थात सिनोनिम, और दूसरा होगा आपका विलोम शब्द अर्थात आप ऑपोजिट वर्ड। इस तरह से आपके छह प्रश्न जो हैं यहां पर कंप्लीट हो जाते हैं। फिर इसके बाद में यहां पर एक बात जरूर ध्यान रखिएगा, प्रत्येक आंसर के बाद में आप एक लाइन खाली छोड़ दीजिए, अच्छा लगेगा। दूसरा, पंक्ति के आप लास्ट तक लिखिए। यहां पर एक काल्पनिक हाशिया कभी-कभी विद्यार्थी मान लेते हैं, ऐसा मत कीजिएगा, अंत तक लिखिएगा। फिर आपका अगला प्रश्न जो है ये प्रारंभ हो जाता है, ये भी अनसीन पैसेज है। सेम चीज आपको यहां पे करनी है, पहले दो शब्द, अंतिम दो शब्द, ठीक है, dot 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 within inverted commas, और वो भी ब्लैक पेन से। यहां पर पहले दो सवाल ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे और कॉम्प्रहेंशन वाले सवाल जो है यहां पर इनकी संख्या होगी पांच। जी हां, पांच। और जो अंतिम जो अंतिम यहां पर एक सेकेंड, ये आ गया, जो अंतिम इसमें दो सवाल होंगे वो भी यहां पर वोकैब के होंगे, यानी पहले दो सवाल आपके ऑब्जेक्टिव टाइप हो गए, अंतिम दो सवाल आपके वोकैब के हो गए, और बीच के जो पांच सवाल हैं वो आपके कॉम्प्रहेंशन वाले सवाल हो गए। इस, इस प्रकार से आपके कुल मिलाकर के यहां पर नौ सवाल हो जाते हैं। यहां पर आपका सेक्शन ए रीडिंग जो है वो खत्म हो जाता है, ठीक है। और इस तरह से इसमें दो सवाल हुए आपके पहले अनसीन पैसेज जिसमें छह सवाल हैं, दूसरा भी अनसीन पैसेज जिसमें आपके नौ सवाल हैं। इस प्रकार से कुल मिलाकर के आपका जो रीडिंग सेक्शन है, ए सेक्शन है, वो पंद्रह मार्क्स जो है आपके कवर करता है। अब आपका सेक्शन बी राइटिंग स्टार्ट हो जाता है। सेक्शन बी जो है वो है राइटिंग का। जी हाँ, इसमें पहला जो आपके प्रश्न आएगा, इसमें कुल मिलाकर के तीन सवाल आएंगे और ये सेक्शन जो आपके तेरह नंबर कवर करेगा। जी हाँ दोस्तों, कितने नंबर कवर करेगा? तेरह नंबर जो है आपके कवर करने वाला है। जो इसमें पहला सवाल होगा वो होगा लेटर राइटिंग का, और इसके अथवा में आपको मिलेगा ईमेल। जी हाँ, ईमेल आपको इसमें मिलेगा। अब लेटर राइटिंग जो है वो आपका पर्सनल लेटर भी हो सकते हैं, वो आपकी एप्लीकेशन भी हो सकती है, वो आपको लेटर टू एडिटर्स वाले लेटर भी इसमें हो सकते हैं, और ईमेल जो है वो भी इसी कैटेगरी के हो सकते हैं। ये अथवा वाला है, इंटर, इंटर चॉइस वाला है, अथवा वाला प्रश्न है। दो आएंगे, दोनों में से आपको कोई सा भी एक करना है, या तो आप लेटर कर लीजिए या फिर ईमेल कर लीजिए। अब लेटर कैसे लिखते हैं फटाफट हम उसको भी देख लेते हैं। तो देखिएगा, ये आपके सामने आपको लेटर दिखाई दे रहा है। मैं थोड़ा आपको जूम करके यहां पे दिखा देता हूं, देख पा रहे हैं। लेटर जब भी लिखा जाता है तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, जो व्यक्ति लेटर लिखता है वो अपने एड्रेस को यहां लिखेगा। जैसे हम, हमने यहां पर लिखा है कुलदीप हॉस्टल, ज्योति नगर, सीकर। एड्रेस लिखते समय आप ध्यान रखिएगा, इसमें कहीं पर भी कोमा या फुल स्टॉप का प्रयोग नहीं होना चाहिए। फिर आप एक पंक्ति खाली छोड़ दीजिएगा, फिर आप तारीख लगाइए। ओके, यहां पर भी आपको अंत में कहीं पर फुल स्टॉप वगैरह नहीं लगाना है। फिर से आप एक लाइन खाली छोड़िए और जिस व्यक्ति को आप लेटर लिख रहे हैं उसको आप संबोधित कीजिए। जैसे हमने यहां पर लिखा my dear father, हमने क्या लिखा है, my dear father. Okay, फिर जो लेटर का जो मैसेज है आप उसको लिखिए और लास्ट में इसको कंक्लूड कीजिए। जैसे यहां पर with regards your loving son Mayank, ऐसा कह करके हमने इसको क्या किया है, खत्म किया है। तो लेटर जो है लेटर की तरह से नजर आना चाहिए। ऐसे बिल्कुल गंदी हैंड राइटिंग, स्पेलिंग मिस्टेक्स या और अन्य तरह की मिस्टेक्स जो है उनसे आपको बचना चाहिए यदि आपको पूरे में से पूरे मार्क्स लेने हैं तो। इसी तरह से यदि आपको एप्लीकेशन लिखनी हो, एप्लीकेशन जो है वो भी लेटर का ही एक पार्ट है। तो मैंने यहाँ पर एक एप्लीकेशन भी आपके लिए लिखी है, तो उसको भी आपको कैसे लिखना है, जो पुराना पैटर्न है उसको आपको छोड़ना है, जो नया पैटर्न है उसमें आप क्या करेंगे, एप्लीकेशन में इस तरफ बाईं तरफ कोने में ऊपर आप, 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 आप अपना एड्रेस लिखिएगा। जैसे हमने लिखा राधा कृष्णपुरा सीकर, फिर एक लाइन खाली छोड़िए, फिर आप तारीख लगाइए, फिर से आप लाइन को खाली छोड़िए। फिर यदि आपका स्कूल टेंथ क्लास तक का है तो आप इसमें द हेडमास्टर लिखिए, और यदि आपका स्कूल जो है सीनियर सेकेंडरी है तो आप उसमें द प्रिंसिपल लिखिए। हालांकि ये चीज़ें जो आपके क्वेश्चन में वहां पर दी हुई आएंगी तो ज़्यादा कोई समस्या उत्पन्न नहीं होगी।
ठीक है। फिर संस्था का नाम लिखिए, कौन सी जगह है उस स्थान का नाम लिखिए, फिर एक लाइन खाली छोड़िए, फिर सब्जेक्ट लिखिए। सब्जेक्ट यदि लाइन एक लाइन से थोड़ा बड़ा जा रहा हो तो जो भी शब्द बच रहा हो जिसको आपको लिखना हो दूसरी पंक्ति में, तो आप उसको यहां से लिखिए, न कि इस सब्जेक्ट शब्द के नीचे से। इस बात का थोड़ा सा ख्याल रखिएगा। फिर एक लाइन खाली छोड़िए, फिर आप सर मैडम जो भी है उसे लिखिए, और यहां अब आपको इसके नीचे कोई पंक्ति खाली नहीं छोड़नी है। और इस तरह से आप क्या करेंगे, अपना जो एप्लीकेशन जो कि लेटर का एक पार्ट है उसको अच्छे से आप फिनिश करेंगे। आप लोग सोच रहे होंगे आज सर जो हैं बड़े फटाफट फटाफट बता रहे हैं, तो इसके पीछे ऐसा कुछ नहीं है। इसके पीछे उद्देश्य इतना सा है कि मैं आपको इस वीडियो के अंदर कॉपी के अंदर कैसे लिखना है, एक आइडियली आपकी सबसे बेहतरीन कॉपी कैसे तैयार हो सकती है, उस विषय पे बात कर रहा हूं। यदि आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात करें तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है मैं इसके लिए अलग से वीडियो जो है मात्र 10 मिनट का एक वीडियो जो है वो लेकर के आऊँगा, और वहाँ पर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनको मैं ज़रूर डिस्कस करूँगा कि इस वर्ष कौन से कौन से सवाल जो हैं वो इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। तो वीडियो के अंत तक आप बने रहिएगा, देखते रहिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी जो है आपको उसमें मिलने वाली है। और चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, और आपको यदि कुछ भी पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में आप जाकर के पूछ सकते हैं, मैं सभी कमेंट्स को रिप्लाई जरूर करूंगा। और अपने दोस्तों के साथ में चैनल को शेयर करना ना भूलिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और बेल का बेल आइकन जो है उसको भी आप प्रेस कीजिएगा ताकि सारे नोटिफिकेशन जो हैं आपको इस चैनल के माध्यम से मिलते रहें। अगला सवाल जो होता है वो जो कि आपका अथवा में आता है, ये आपका ईमेल का सवाल। जी हाँ, ईमेल का। अब कोई ईमेल कैसे लिखी जाए उस पर आप थोड़ा गौर कर लीजिएगा। ईमेल दूर से अगला कोई दिखे तो उसको ईमेल जैसा दिखना भी तो चाहिए ना। तो कैसे लिखेंगे ये, इस तरह से आप सबसे पहले एक लकीर खींचेंगे, 18 पंक्ति आप काउंट कर लीजिए, मोटा मोटी 18 पंक्तियां, ठीक है, हाथी से थोड़ी सी जगह छोड़ते हुए, और इधर भी मामूली सी जगह छोड़ते हुए ये 18 पंक्तियां ऐसे, और इस तरफ से आप लकीर बना दें। फिर 1 2 3 4, ये चार लकीर जो है इनके ऊपर आप लकीर और खींचे, और एक स्केल रख करके सीधा स्केल जितनी स्पेस लेनी है, ठीक है, ये 18 लाइन जितनी लंबी लकीर जो है आप यहाँ पे बना दें, ठीक है। नीचे से एक बार आप इसको खुला छोड़ दीजिएगा, क्या पता ईमेल में आप जो मैटर लिख रहे हैं वो मैटर कुछ और ज़्यादा आपको लिखना हो, इसको बंद पहले ही कर दिया हो तो दिक्कत हो जाएगी, इसलिए नीचे से, से इसको एक बार खुला रखें ताकि स्पेस ज़्यादा ही जरूरत पड़े तो अपन इसको बढ़ा सकें। तो सबसे पहले आपको क्या लिखना होता है, टू, फिर सीसी, बीसीसी और सब्जेक्ट, ये लिखना होता है। टू का टी कैपिटल है लेकिन ओ स्मॉल है। सीसी में दोनों को ही आपको कैपिटल लेटर्स में लिखना है, जबकि बीसीसी इसमें आपको तीनों अक्षर जो हैं उनको स्मॉल लेटर्स में लिखना है।
अब टू वाले में कॉलम में आपको क्या करना होता है, जिस व्यक्ति को आप मेल भेज रहे हैं उसका आप ईमेल आईडी जो है उसमें लिखेंगे। ईमेल आईडी की खास बात होती है, ये हमेशा ही ये स्मॉल लेटर्स में लिखा जाता है, पहली बात। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि ईमेल आईडी के अंदर जितने भी शब्द आते हैं उन शब्दों के बीच में कभी भी कोई गैप नहीं होता है। इस बात का खास आपको ख्याल रखना है। सिमेट्री का भी आपको बहुत ध्यान रखना है। सिमेट्री का मतलब एक सीध में लिखना। जैसे आप देखिए यहां से ये बिल्कुल एक सीध में लिखा हुआ है, इधर से भी एक सीध में लिखा हुआ है। इन सब बातों का आप खास ख्याल रखें, ठीक है। फिर सीसी का मतलब होता है कार्बन कॉपी, अर्थात इसी मेल को किसी अन्य व्यक्ति को भेजना और उसे मालूम भी रहे कि हाँ मेरे को भेजा गया है, मुझे भी ये मेल भेजा गया है और फला फला व्यक्ति को भेजा गया है, तो आप कार्बन कॉपी में आप उसका ईमेल आईडी डाल दीजिए। और बीसीसी का अर्थ है ब्लाइंड कार्बन कॉपी, जिसका मतलब ये होता है कि आपने ये मेल जो टू वाले व्यक्ति को भेजी है, इसके अलावा आपने और भी व्यक्तियों को भेजी, लेकिन उन व्यक्तियों को पता नहीं है कि इस व्यक्ति को भी क्या भेजी गई, मेल भेजी गई है, इसलिए को, इसलिए इसको बीसीसी कहा जाता है। तो वहां पर ऐसे व्यक्तियों के ईमेल आईडी लिखे जाते हैं। तो एग्जाम में सीसी और बीसीसी आपके किसी भी काम का नहीं है, इनको खाली आपको रखना है। फिर आप आते हैं सब्जेक्ट पे। सब्जेक्ट कैसे लिखते हैं आपको पता है, एप्लीकेशंस में इत्यादि इत्यादि जगह पे आपने सब्जेक्ट लिखा है, विषय लिखा है। ईमेल के थ्रू हम लेटर भेज सकते हैं, एप्लीकेशन भेज सकते हैं, जॉब एप्लीकेशन भेज सकते हैं, किसी भी संदेश को हम ईमेल के थ्रू भेज सकते हैं। तो बाकी का सारा जो स्टफ है, सारी जो सामग्री है, बिल्कुल एक लेटर और एप्लीकेशन की है, इसलिए सिर्फ आपको फॉर्मेट पे इस पे ध्यान देना है। और लेटर और एप्लीकेशन यदि आपको दोनों बराबर आते हो तो निश्चित रूप से आप ईमेल करके आइएगा, उसमें आपके मार्क्स आने के ज़्यादा चांसेस हैं। तो आगे बढ़ेंगे अभी वीडियो में। अब ईमेल के बाद में अगला जो प्रश्न होता है वो है आपका शॉर्ट स्टोरी का। ये चार नंबर का प्रश्न होगा, जबकि लेटर और ईमेल जो है पांच नंबर का होगा। शॉर्ट स्टोरी जो है चार नंबर की होगी, स्टोरी ज्यादा बड़ी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। शॉर्ट स्टोरी इसको कहा गया है इसमें। तो सबसे पहले आप टाइटल लिखेंगे, इसको यहां ले लेते हैं, थोड़ा सा जूम कर देता हूं इसको, आप देख पाएंगे, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे, जैसे मैंने बैड कंपनी जो स्टोरी है, बुरी संगति, इस कहानी का चयन किया है और अब क्या इंपॉर्टेंट भी है ये। तो देखिएगा शीर्षक जो है बिल्कुल बीचों बीच में लिखा गया है, बाईं तरफ दाईं तरफ जगह बराबर हमने छोड़ी है। इसके अलावा हमने कहीं पर कोई गलती नहीं करी है। यहाँ पर एक छोटी सी हमने गलती करी है, तो गलती करते समय आप क्या करें, यदि गलती हो गई है तो उसको उसके ऊपर एक लकीर खींच दो। अक्सर टीचर्स ऐसा कहते हैं, उस चीज़ को आप छोड़िएगा, ठीक है। यदि गलती कर दी है तो आपने कोई पाप नहीं किया, गलती हुई है भैया, मानव है आप, इंसान है, इंसानों से गलतियां होती रहती हैं, ओके। तो आप इसको इस तरह से एक बॉक्स में बंद करें और ऐसे काट दीजिए इसको, थोड़ा सुंदर सा दिखेगा ये, बुरा और भद्दा नहीं दिखेगा, ओके। तो गलतियां सबसे होती हैं, लेकिन गलतियों को छुपाना पाप होता है, गलती करना पाप नहीं होता, गलतियों को छुपाना पाप होता है। तो आप इस पर थोड़ा सा विशेष ध्यान देंगे। फिर कहानी के अंत में आप क्या लिखेंगे, कहानी का मोरल लिखेंगे कि कहानी से हमें सीख क्या मिलती है। इस मोरल शब्द को भी आप किससे लिख लें, ब्लैक पेन से लिख लें तो थोड़ा सा अट्रैक्टिव हो जाएगा।
अब अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न जो है ये है आपका शॉर्ट राइटिंग टास्क। जी हाँ, सिलेबस में इसको शॉर्ट राइटिंग टास्क कहा गया है। यो मान लीजिए पैराग्राफ है और पैराग्राफ के जो ये भी अथवा में आएगा आपका। जी हाँ, ये भी किस में आएगा? अथवा में आएगा। ये भी चार नंबर का होगा और ये वर्बल या विजुअल इनपुट पर आधारित होगा। वर्बल का मतलब ये हो गया वहां पर कुछ आउटलाइंस दी जाएंगी, उनको पढ़ करके आप समझिए कि किस विषय पे आपको पैराग्राफ लिखना है, या फिर अथवा में एक चित्र बना हुआ आएगा तो चित्र को समझ के आप समझिए कि आपको किस विषय पर क्या लिखना है, पैराग्राफ लिखना है। ठीक है, अब पैराग्राफ के बाद में अब अगली जो चीज है वो आपकी स्टार्ट होती है ग्रामर। जी हाँ दोस्तों, क्या स्टार्ट होती है? ग्रामर स्टार्ट होती है। ग्रामर आपके 15 मार्क्स कवर करने वाली है, 15 नंबर कवर करने वाली है। अर्थात जो राइटिंग सेक्शन जो 13 नंबर का है, 13 से ज्यादा ये कवर कर रहा है। और यहां ग्रामर को कोई अलग से कोई सेक्शन तो नहीं दिया गया है, लेकिन आप एक काम कीजिएगा, यहां इस तरह से हेडिंग बनाइएगा, जैसे मैंने यहां पर हेडिंग बनाई है, देखिए यहां मैं जूम कर रहा हूं, यहां पर ग्रामर नाम से हेडिंग बनाई गई है। तो आप इस प्रकार से क्या करेंगे, टाइटल इसका शीर्षक जो है आपको इस तरह से बनाना है, ब्लैक पेन से बनाना है, बाईं तरफ दाईं तरफ दोनों तरफ बराबर जगह छूटे, इस तरह से आप इसको बनाइएगा। अब ग्रामर में आपके पांच छह टॉपिक हैं, पांच भी कह सकते हैं आप, छह भी कह सकते हैं, कैसे मैं बताऊंगा अभी। पहला जो टॉपिक है वो तो है टेंस का, और टेंस के आपके सवाल आएंगे चार। मैं थोड़ा सा इसको अगले पेज पर लिए चलता हूं आपको, यहां से आप साफ देख पाएंगे इसको। ये देखिएगा, अभी देख पा रहे होंगे, ठीक है। जो पहले जो चार सवाल हैं, पहला जो सवाल आएगा वो होगा आपका ग्रामर में टेंस का। टेंस को correct form of the verb इस नाम से संबोधित किया गया है ये आपके सिलेबस में। इसमें चार सवाल होंगे एक एक नंबर के, ठीक है। जैसे ये रहे, तो आपको करना क्या है, आपने प्रश्न संख्या डाली, ये प्रश्न संख्या जो है उस इस पूरे पेपर में छह नंबर पे आएगा, तो आपको रटने की जरूरत नहीं है, वो संख्या है तो वहां पर दे रखी होंगी, ठीक है। तो आप इसकी हेडिंग भी डाल सकते चाहें तो आप टेंस लिख सकते हैं हेडिंग, या correct form of the verb ऐसा लिख सकते हैं आप चाहें तो, ना लिखे तो भी ऐसा नहीं कि इसमें नंबर कट जाएंगे, इसमें आपके मार्क्स नहीं कटेंगे, ठीक है। फिर आप पहले प्रश्न का उत्तर आप इस तरह से दे, दे सकते हैं। अब चूंकि ये चार सवाल जो हैं चारों ही ऑब्जेक्टिव टाइप हैं, तो आप सीधे आंसर भी लिख सकते हैं और प्रश्न रिक्त स्थान सहित लिख करके नीचे विकल्प दे करके ऐसा करके भी आप इसको लिख सकते हैं। तो ये चार सवाल आपके टेंस के हो गए। फिर अगले जो चार सवाल होंगे ये होंगे आपके, सॉरी अगले जो दो सवाल होंगे ये होंगे आपके डायरेक्ट इनडायरेक्ट के। अभी देख लीजिए आप इसको।
तो पहला प्रश्न टेंस का है जिसमें चार सवाल होंगे। अगला प्रश्न डायरेक्ट इनडायरेक्ट का है जिसमें आपके दो सवाल होंगे। डायरेक्ट से आपको क्या बनाना है? इनडायरेक्ट बनाना है। हालांकि इनडायरेक्ट से डायरेक्ट भी पूछ सकता है लेकिन पूछेगा नहीं, जी हाँ, गारंटेड नहीं पूछेगा, आपको सिर्फ पूछेगा डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाना। इसके बाद में अगला जो प्रश्न होगा वो होगा कंजंक्शन का, और इसमें आपके तीन सवाल आएंगे। ठीक है, सवाल जब पूछेगा अगला तो विद इन ब्रैकेट दो कंजंक्शन दिए होंगे और उन दो में से किसी एक कंजंक्शन का चयन करते हुए दो वाक्यों को आपको आपस में जोड़ना होगा। ये इस प्रकार से प्रश्न पूछा जाएगा। फिर आगे बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न होगा आपका वो होगा रिलेटिव प्रोनाउन का। जी हां, अगला प्रश्न इस सेक्शन का चौथा प्रश्न रिलेटिव प्रोनाउन का होगा और इसमें भी आपसे दो प्रश्न पूछे जाएंगे। जी, रिलेटिव प्रोनाउन के बाद में अगला सवाल जो है वो होगा एक्टिव पैसिव का, इसमें भी आपके दो सवाल आएंगे। और फिर अगला जो प्रश्न है वो फ्रेमिंग क्वेश्चन और टैग क्वेश्चन का है। अब ये फ्रेमिंग क्वेश्चन अलग पूछ सकता है, टैग क्वेश्चन अलग से पूछ सकता है। इस तरह से देखा जाए तो आपके सवालों की संख्या इस सेक्शन की हो जाती छह, और फ्रेमिंग क्वेश्चन और टैग क्वेश्चन एक ही हेडिंग के नीचे पूछ ले तो आपके टॉपिक हो जाएंगे आपके पांच। तो ये आपका ग्रामर सेक्शन रहा इस तरह से। अब ग्रामर सेक्शन के बाद में फिर आपका अगला सेक्शन जो सी है, जिसको हम टेक्स्ट बुक नाम से जानते हैं, ये आपका स्टार्ट हो जाता है। जो टेक्स्ट बुक है आपकी ये 37 मार्क्स अर्थात 37 नंबर कवर करेंगी, जिसमें आपकी फर्स्ट फ्लाइट नाम से जो पुस्तक है ये आपके 27 नंबर कवर करेगी और फुटप्रिंट्स विदाउट फीट जो है ये आपकी 10 नंबर कवर करेगी। फर्स्ट फ्लाइट जो है इसमें दो सेक्शन है, एक तो आपका प्रोज सेक्शन, प्रोज सेक्शन में आपके 11 लेसन हैं और जो पोइट्री सेक्शन है उसमें आपकी 10 पोएम्स हैं। अब कौन सी पोएम इंपॉर्टेंट है, कौन सा प्रोज लेसन इंपॉर्टेंट है, इनकी मैं सारी की जो बातें हैं वो अलग से एक वीडियो लेकर के आऊंगा, मात्र 10 से 12 मिनट का वीडियो होगा, उसमें हम चर्चा करेंगे। वहां पर हम आपको इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं इस साल के लिए उनकी भी पीडीएफ आपके लोगों के साथ में शेयर करूंगा। फुटप्रिंट्स विदाउट फीट जो है उसमें भी आपके 10 लेसन शामिल हैं। तो पहले अपन बात कर लेते हैं सेक्शन सी। जी हाँ, किसकी बात कर रहे हैं? पहले अपन बात करें सेक्शन सी की बात कर रहे हैं। तो यहां पर आप थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, सेक्शन सी जो है इसमें आपका जो पहला सवाल होगा, आप यहां थोड़ा सा देख सकते हैं जूम करके, इसमें पहले जो दो सवाल होंगे वो सीन पैसेज के होंगे। किसके होंगे जी? सीन पैसेज के होंगे, ठीक है। और इसमें प्रत्येक पैसेज में छह छह सवाल होंगे, दो ऑब्जेक्टिव टाइप शुरुआत के देख रहे हैं यहां पे, दो कॉम्प्रहेंशन के और अंतिम दो होंगे आपके वोकैबुलरी के, एंटोनिम और सिनोनिम के, ठीक है। ये रहा आपका दूसरा पैसेज।
ओके, अब यहाँ जो आपके पैसेज हैं, ये जो पैसेज है ये दो प्रकार से पूछ सकता आपसे प्रश्न। ये इसमें अभी मैंने आपको बताया कि आपके दो सीन पैसेज आएँगे, फिर से समझिएगा। इनमें प्रश्न पूछने का तरीका जो है अलग-अलग हो सकता है। या तो प्रश्न क्या एक दो तीन चार पांच छह इस तरह से देखिए पूछ लेगा। दूसरा जो तरीका है वो ये है कि पहले एक हेडिंग बनाएगा, उस हेडिंग के नीचे दो सवाल पूछेगा, जैसे मैंने यहां हल कर रखे हैं। फिर दूसरा प्रश्न आएगा, जैसे मैंने यहां मार्क किया, देखिए यहां पे आप देख पा रहे होंगे, ये पहले इसने हेडिंग बनाई, इस प्रश्न के तहत इसने कितने सवाल पूछे? दो। कितने सवाल पूछे? दो। फिर से हेडिंग आई है, इसमें भी कितने सवाल पूछे हैं? दो। ठीक है, फिर से हेडिंग आई है और इसमें भी कितने सवाल पूछे हैं? दो पूछे हैं जी। तो इस तरह से कुल मिलाकर के सवाल कितने हो गए? One two three four five and six. तो प्रश्न पूछने का तरीका जो है थोड़ा सा अलग हो सकता है पैसेज में, तो इस बात की आप थोड़ी सी सावधानी जरूर रखिएगा वहां पे। ओके, अब इसके बाद में अगला जो एक प्रश्न आएगा, एक बड़ा प्रश्न होगा, दो प्रश्न आएँगे अथवा में, उनमें से आपको एक करना है। प्रोज सेक्शन की बात कर रहा हूं मैं। और यह प्रश्न जो है आपका चार नंबर का रहने वाला है, अस्सी शब्दों का होगा। और फिर इसके बाद में जो ड्रामा जो पोर्शन है आपका प्रोज में ही, और ड्रामा आपके एक ही दे रखा है, और वो आपका अंतिम लेसन, ठीक है, द प्रपोजल नाम से जो लेसन है मैं उसकी बात कर रहा हूं, अरे एक रशियन कहानी है उसकी बात कर रहा हूं। वहां से आपको दो नंबर का एक सवाल मिलेगा। साफ साफ सिलेबस में इंस्ट्रक्शन दे रखा है कि ड्रामा सेक्शन से सवाल पूछा जाना है, ठीक है। तो सिलेबस को यदि स्ट्रिक्टली फॉलो किया जाएगा आपकी बार, तो इसी प्रश्न से आपका सामना हो सकता है। अब आपकी बारी आ जाती है पोइट्री सेक्शन की। अब आपका जो पोइट्री सेक्शन है, अभी मैंने आपको बताया था कि पोइट्री सेक्शन जो है आपका बारह नंबर का रहने वाला है। जी हाँ, कितने नंबर का रहेगा? बारह नंबर का रहेगा। यहां पर पहला जो सवाल है वो आप देख लीजिए। पहले तो हमने यहां पर पोइट्री सेक्शन को लिया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह, उसमें दो पोइट्री के पैराग्राफ, जिनको अंग्रेजी में पोइट्री के पैराग्राफ को हम स्टेंजा बोलते हैं, तो दो स्टेंजा जो है यहां पर दिए होंगे, आप दोनों में से चुनिए। हमने यहां पर सेकंड नंबर स्टेंजा को चुना है, ये रहा सेकंड नंबर स्टेंजा को हमने चुना है, ठीक है, और ये है इनके प्रश्न, देख पा रहे हैं आप। इसके बाद में पोइट्री के जो अदर जो लेसन्स हैं उनमें से क्वेश्चन जो हैं वो आपसे पूछे जाएंगे। दो सवाल इसमें से आएंगे। फिर अंतिम आपका सेक्शन जो है स्टार्ट हो जाएगा फुटप्रिंट्स विदाउट फीट। इसमें पहला जो प्रश्न बड़ा प्रश्न होगा 60 शब्दों का होगा और ये 4 नंबर का होगा। जी हाँ, कितने नंबर का होगा आपका? 4 नंबर का होगा। तो देखिए ये रहा आपका 18 नंबर का प्रश्न और इसमें ये आपका बड़ा एक प्रश्न है जो कि आपके 4 नंबर कवर करेगा। फिर 3 सवाल आएंगे, 3 में से सिर्फ आपको 2 करने हैं और दोनों प्रश्न जो है दो-दो नंबर के होंगे। जी हाँ, कितने कितने नंबर के होंगे आपके? दो-दो नंबर के होंगे। आप स्क्रीन पे यहाँ पे देख पा रहे होंगे, एक तो ये रहा और दूसरा ये रहा। ओके, और फिर अगला जो प्रश्न होगा वो आपके 2 ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न होंगे। जी, ये आप नीचे यहां पे देख पा रहे होंगे, मैं थोड़ा जूम कर देता हूं, ये रहे, यहां पे आप देख पा रहे हैं। तो इस तरह से आपका पूरा पेपर जो है आपको हल करना है। हल करते समय आपको हैंडराइटिंग जो है उसका भी ख्याल रखना है, पेन कौन सा यूज करना है इसका भी ख्याल रखना है। पेपर के लिए आपके पास समय खूब सारा है, सवा तीन घंटे हैं। सवा तीन घंटे लिखने के लिए बहुत होते हैं, पेपर को अच्छे से समझ करके करने के लिए बहुत होते हैं। अब आप शायद मेरे से यही चाहते होंगे कि सर हमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दिए जाएं, तो निश्चित रूप से मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताऊंगा। आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना होगा। अभी मैं आपको बुधवार तक कक्षा 10 और कक्षा 12 इनके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो मैं आपको दूंगा, और साथ में मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपको एक मॉडल पेपर जो है वो भी साथ में आपको उपलब्ध करवाऊं। सभी बच्चे जो हैं बहुत ही तन्मयता के साथ में, बहुत ही मेहनत के साथ में, यदि आप इस काम को कर गुजर जाएंगे तो आप मेरा यकीन मानिए आप इतिहास रचने लायक लोग हैं। आप बहुत अच्छा कर सकते हैं, बहुत अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। लेकिन हमारे लिए भी थोड़ा सा मोटिवेशन ज़रूरी होता है, और मोटिवेशन हमारे लिए यही है कि आप चैनल को क्या करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को और भी दोस्तों के साथ में शेयर करें, और आपकी कोई समस्याएं हों तो आप कमेंट बॉक्स में जाएं और आपकी कोई भी समस्या आप वहां पे लिखें। और हमारा टेलीग्राम चैनल है English With Ashok Jangir नाम से, आप उसको भी ज्वाइन करें, क्योंकि आपको सारी पीडीएफ जो है वहीं पर मिलने वाली है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये सारा सब कुछ पेपर सॉल्यूशन जो है पसंद आया होगा, और इस कॉपी, जिसको मैं एक आइडियल आंसर कॉपी कहता हूं, कि एक वो बच्चा जिसको 100 में से 100 लेकर के आने हैं, अर्थात यहां पे 80 में से 80 लेकर के आने हैं, वो बच्चा इस तरह से लिखेगा तो किसी भी सूरत हाल में 80 में से उसके 79 भी कम नहीं होंगे, 79 भी नहीं हो सकते उसके, अर्थात 80 में से 80 नंबर जो है पक्का ला सकता है। कोई इंपॉसिबल टास्क नहीं है, आप भी ला सकते हैं, करके देखिए आप। सिर्फ आपको मैं चैलेंज कर रहा हूं, 4 बार आप प्रैक्टिस कीजिए बोर्ड की कॉपी में, वो मैं आपको यार अवेलेबल करवा रहा हूं, वो कॉपी मैं आपको अवेलेबल करवा रहा हूं। मेरे टेलीग्राम चैनल पे आप जाइए, English With Ashok Jangir, वहां से आप बोर्ड की कॉपी जो है वो आप डाउनलोड कर लीजिए, उसका प्रिंट ले लीजिए और उसमें फिर आप वर्क कीजिए, काम कीजिए। कोई समस्या आती है मेरे से बात कीजिए, अब मैं आपको बताता हूं आपको, ठीक है। साथ में इस कॉपी का भी आप प्रिंट जरूर लीजिए ताकि ये कॉपी आपके सामने रहे, एक आइडियल कॉपी के तौर पे, एक मॉडल कॉपी के तौर पे, जिसको आप फॉलो करें। तो उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा और अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।